नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सुमित चौधरी और Success Plus Academy के प्लेटफॉर्म पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं rise and fall of the ancient Persian empire के बारे में, यानी जो प्राचीन फारसी साम्राज्य था उसके उदय से उसके पतन की पूरी कहानी को हम डिस्कस करेंगे। तो फारसी साम्राज्य यानी Persian Empire की जब भी बात होती है तो इसके बारे में हम ऑलरेडी बहुत सारे वीडियोज़ में पढ़ चुके हैं। जब हम ग्रीक एम्पायर के इतिहास को पढ़ रहे थे तो उसमें ग्रेको पर्शियन वॉर के बारे में हमने बात करी थी, क्योंकि जब भी ग्रीक एम्पायर की बात होती है तो उसके साथ हमेशा Persian Empire की बात होती है, क्योंकि ये दोनों साम्राज्य एक दूसरे के विरोधी थे। इनके बीच में हमेशा कॉन्फ्लिक्ट चलते रहते थे, एक लंबे समय तक इनके बीच में वॉर चलता रहा है। उसके अलावा हम religion की सीरीज़ में भी Persian Empire की बात कर चुके हैं, जब हमने फारसी धर्म के इतिहास की बात करी थी, जो जोरोस्ट्रियनिज्म religion है जो कि भारत में भी फॉलो किया जाता है और उसे हम फारसी धर्म के नाम से ही जानते हैं, क्योंकि वो इसी फारस का, इसी Persian Empire का धर्म हुआ करता था, तो उसके बारे में भी हम डिटेल में बात कर चुके हैं। लेकिन आज हम एक ओवरव्यू देखेंगे कि इस Persian Empire का इतिहास क्या रहा है, इसकी जियोग्राफी क्या रही है, इसका पॉलिटिकल स्ट्रक्चर कैसा था, इसकी सोसाइटी और इसका कल्चर कैसा था, और इसका जो धर्म है, इसका जो religion है वो किस तरह का था। सारे के सारे पहलुओं के ऊपर हम डिटेल में बात करेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप Success Plus Academy के साथ नए हैं तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इसके वेरियस प्लेटफॉर्म्स के साथ जुड़ सकते हैं। आप यूट्यूब चैनल पे देख रहे हैं तो आप इसको चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, फेसबुक पेज है, इंस्टाग्राम हैंडल है जिसके ऊपर आप यहाँ पे इसको फॉलो कर सकते हैं और पर्सनली मुझसे बात कर सकते हैं। और टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करने से आपको वेरियस वीडियोज़ की जो पीडीएफ है वो भी मिल जाएंगी। तो चलिए देखते हैं Persian Empire का ओवरव्यू। Persian Empire जो है इसका राइज होता है लगभग 6th century BC में। अगर एग्जैक्टली बात करूं तो लगभग 550 बीसी के अराउंड इसका राइज होता है और लगभग ये ट्वेंटी सेंचुरी तक ये एम्पायर चला है, छोटे मोटे हिस्से इसके चले हैं। लेकिन हम इसकी ट्वेंटी सेंचुरी तक के इतिहास को नहीं पढ़ेंगे, हम बात करेंगे फर्स्ट Persian Empire की, जो पहला फारसी साम्राज्य बना था, जिसकी नींव रखी थी महान राजा Cyrus the Great ने। Cyrus the Great जो हैं ये पहले राजा थे जिसने Persian Empire की नींव रखी थी 550 बीसी में, और ये उस समय तक का एंशिएंट अगर पीरियड की बात करें तो प्राचीन समय के सबसे बड़े साम्राज्यों में से एक था, जिसने जो बाल्कन पेनिनसुला से, मैं उसका मैप ही दिखा देता हूं, लिखने से क्या फायदा होगा। यहां से देखिए इस पारसी साम्राज्य के पूरे के पूरे मैप को, यहाँ पे आपको ये मेडिटेरियन से लगता हुआ मैप दिख रहा है, Egypt का ये वाला हिस्सा जो कि आज के समय अफ्रीका का हिस्सा है। उसके बाद ये यूरोप का ये वाला हिस्सा जो आपको दिख रहा है। उसके अलावा एशिया माइनर और जो मिडल ईस्ट का ये इलाका जहाँ पे आपको दिख रहा है आज का समय का टर्की। उसके अलावा यहाँ पे पूरा का पूरा सीरिया, आज के समय के जॉर्डन, इजराइल वगैरह सारे सारे ये इराक, ईरान और सारा का सारा ये हिस्सा मध्य एशिया का आपको दिख रहा है। यहाँ पे आपको जो है कैस्पियन सी तक दिख रहा है और भारत की जो इंडस रिवर जो है इसके आसपास तक के रीजन पे इन्होंने अपना कंट्रोल कर रखा था। तो Persian Gulf, Caspian Sea, Mediterranean Sea, यहाँ पे इंडस रिवर, इसके बीच में बसा हुआ ये इतना बड़ा साम्राज्य था। इसकी नींव रखी थी Cyrus the Great ने 550 बीसी के अराउंड। इसका राइज कैसे हुआ, इसका एक्सपेंशन कैसे हुआ, सारे पहलुओं के ऊपर हम बात करेंगे। इस अंपायर को पहले कहा करते थे, ये जो पहला साम्राज्य था इसको Achaemenid empire भी कहा जाता था। तो लगभग 200-250 सालों का इसका इतिहास रहा है लंबा। ये जिस मैप की मैं बात कर रहा हूँ ये 550 बीसी से लेके लगभग 330 बीसी के अराउंड तक ये जो साम्राज्य है ये अपने पीक पे रहा है। 330 बीसी में Alexander the Great, जो सिकंदर महान जिसकी बायोग्राफी मैंने अभी रिसेंटली कवर की है, उसने इस Persian Empire को पूरी तरीके से हराया था और उसके बाद इस साम्राज्य का पतन हुआ। उसके बाद ये दोबारा भी उठ खड़ा होने की कोशिश की, बहुत सारे राजाओं ने Persian Empire को धीरे-धीरे वापस राइज किया, लेकिन इतना पावरफुल ये कभी दोबारा नहीं बन पाया जैसा कि Cyrus the Great, जक्सीस और डारियस के टाइम पे हुआ करता था। तो सारी कहानी इसकी देखेंगे कि ये किस तरह से 200 सालों तक ये ग्लोबल हब रहा है कल्चर का, religion का, साइंस का, आर्ट एंड टेक्नोलॉजी का, पूरा का पूरा इसका इतिहास देखते हैं। उसके अलावा अगर इसके और मैप्स की भी बात करें तो Cyrus के टाइम पे ये ग्रीन वाला मैप रहा था, बहुत बड़ा साम्राज्य Cyrus ने ही इसको इस्टेब्लिश कर लिया था। फिर इनका जो बेटा था कैम्बेसिस सेकंड जो था उसने 530 बीसी से 522 बीसी के बीच में इसको और आगे बढ़ाने की कोशिश की, इसका एक्सपांशन जो है वो किया। उसके बाद जो ब्लू कलर वाला जो है ये वाला Egypt वाला रीजन जो है उसको कंट्रोल में लिया। और उसके बाद डारियस फर्स्ट जो है इसने अपने साम्राज्य को सबसे ज़्यादा एक्सपेंड किया और जब अपने पीक पे था ये साम्राज्य तो डारियस के टाइम पे था। उस समय यहाँ पे ये जो ग्रीक स्टेट हुआ करते थे पुराने, इनको भी, इनके भी जो छोटे-छोटे सिटी स्टेट्स थे इनको भी थोड़ा बहुत इनके कंट्रोल में ले लिया था। उसके अलावा ये जो लीबिया वाला इलाका है आज का, इसको भी डारियस ने अपने कंट्रोल में लिया था। पूरा जो एक्सपांशन है उसके बारे में हम डिटेल में धीरे-धीरे करके बात करेंगे कि कब कौन सा साम्राज्य कब इनके कंट्रोल में आया और पहले क्या स्थिति हुआ करती थी जब पर्शियन साम्राज्य नहीं बना था। तो Persian Empire की बात होती है, जो एक सेमी नोमेडिक ट्राइब्स थी उनकी राइज होती है जो कि शीप गोट्स वगैरह कैटल्स वगैरह को चला, चराया करते थे। उस समय एक छोटे-छोटे यहाँ पे ट्राइब्स हुआ करती थी, उनका एकजुट होके एक राजा आता है Cyrus the Great. ये लीडर होता है एक ट्राइब का और इसने जो छोटे-छोटे किंगडम्स थे उनको हराना शुरू किया। मीडिया मीडिया है, मीडियन जो अंपायर था उसको सबसे पहले वहाँ पे रिवोल्ट किया, उसको कंट्रोल में लिया। फिर लीडिया को हराया, लीडियन जो अंपायर है उसकी भी मैं बात करूंगा, बेबीलोनिया, और इनको जोड़ के जो प्राचीन Achaemenid Empire है इसकी नींव रखी 550 बीसी में। उसके बाद इस साम्राज्य के अंडर में प्राचीन सिविलाइजेशन की बात करें, जो पुरानी सभ्यताएं हुआ करती थी, उनकी तीन सभ्यताएं इसी साम्राज्य के अराउंड इर्द गिर्द और इसके कंट्रोल में हुआ करती थी। कौन से साम्राज्य सभ्यताओं की मैं बात कर रहा हूँ?
प्राचीन विश्व की चार महान सभ्यताएं हुआ करती थी, उसमें एक है भारत की इंडस वैली सिविलाइजेशन यानी कि हड़प्पा सभ्यता, इसको मोहनजोदारो सभ्यता भी कहते हैं, जो कि इंडस रिवर के आसपास थी, सिंधु घाटी नदी के किनारे थी। दूसरी थी मेसोपोटामिया की जो सभ्यता थी जिसको टिंग्रिस यूफ्रेट वैली कहा करते थे, ये जो टिंग्रिस रिवर है इसके अराउंड थी। तीसरी है Egypt की सबसे पुरानी सभ्यता जिसको इजिप्शियन सिविलाइजेशन कहते हैं और दुनिया की सबसे लंबी नदी नील नदी के किनारे ये सभ्यता हुआ करती थी। और चौथी थी होंगसो वैली के अराउंड चाइना की चाइनीज सिविलाइजेशन। ये चार सभ्यताएं थी मेनली। तो पुराना जो Persian Empire था वो इन तीनों सभ्यताओं को कहीं ना कहीं कुछ हद तक कंट्रोल करता था। इंडस रिवर सिविलाइजेशन के किनारे से लेके इस इजिप्शियन सिविलाइजेशन को भी इसने अपने कंट्रोल में लिया और मेसोपोटामिया की सिविलाइजेशन के अराउंड तो इसका राइज ही हुआ था। तो पुराने विश्व की तीन महान सभ्यताओं को अपने साथ जोड़ के रखना, कंसोलिडेट करना, तो उससे ये जो है अब पूरा का पूरा साम्राज्य अपने आप में ही बहुत बड़ा कल्चरल हब बन जाता है, क्योंकि तीन सभ्यताओं को इसने अपने कंट्रोल में ले लिया था। तो तीनों सभ्यताओं को कंट्रोल लेने की वजह से इसका जो कल्चर है, इसकी जो समाज है और इसकी जो आर्ट एंड पूरी की पूरी टेक्नोलॉजी है वो काफ़ी रिच है in compare to other worlds. ठीक है, इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे शुरुआत कैसे होती है। इस रा-, अंपायर के राइज होने से पहले की स्थिति को प-, देखिए आप क्या था। यहाँ पे ये हमारा भारत है। भारत से अगर आप वेस्ट की तरफ जाते हैं तो यहाँ पे एक बड़ा साम्राज्य हुआ करता था जिसका नाम था मीडियन अंपायर। ये मीडियन अंपायर जो है आज के जो मध्य एशिया से लेके कैस्पियन सी तक होता था, इधर पर्शियन गल्फ तक होता था, इधर ब्लैक सी तक, और साथ में इसके लगता था kingdom of Lydia. Kingdom of Lydia लगता था मीडियन साम्राज्य के साथ। इस किंगडम ऑफ मीडियन की जो है हमेशा एक्सपांशन को लेके लड़ाइयाँ चलती रहती थी। इसके साथ में इस साइड में रेड सी से लेके पर्शियन गल्फ तक, और ये वाला जो हिस्सा है ये बेबीलोनियन अंपायर हुआ करता था। बेबीलोनियन अंपायर और उसके बाद नियो बेबीलोनियन अंपायर हुआ करता था। इस बेबीलोनियन अंपायर में भी काफ़ी सारे देश आया करते थे। आज के समय की बात करें तो यहाँ पे जो डमास्कस जो कि राजधानी है आज के समय सीरिया की, यहाँ पे बेबीलोन जो है वो बेसिकली इराक को कहते हैं, और यहाँ पे काफ़ी बड़ा साम्राज्य था इनके पास भी। तो सबसे पहले जो पर्शियन साम्राज्य है उसकी शुरुआत होती है यहाँ से, इकाबेंटाना। इकाबेंटाना जो है ये मीडियन एम्पायर की राजधानी हुआ करती थी। इकाबेंटाना जो है यहाँ पे रिवोल्ट करते हैं सबसे पहले Cyrus. अभी Cyrus the Great नहीं बने थे, वो एक छोटी सी ट्राइब के लीडर हुआ करते थे। यहाँ के राजा मीडियन के राजा के खिलाफ वो यहाँ पे रिवोल्ट करते हैं और सबसे पहले इसकी राजधानी इकाबेंटाना को अपने कंट्रोल में रहते हैं। यहीं से राइज होता है ये जो प्राचीन फर्स्ट Persian Empire है, इसकी शुरुआत यहीं से होती है।
तो पाँच सौ तिरपन में Cyrus जो है वो इसके खिलाफ, मीडियन एम्पायर के खिलाफ रिवोल्ट करता है। रिवोल्ट करने के बाद जो है यहाँ के राजा को कैप्चर कर लेता है। आइटगीज, आइस, आइसागीज, ये जो नाम है मैं थोड़ा सा ढंग से प्रोनाउंस ना कर पाऊँ तो माफ़ कीजिएगा। आइस, एस्टागीज जो है इसको कंट्रोल में लेता है। इसकी राजधानी इबा, इकाबाटाना को अपने कंट्रोल में लेने के बाद जो Cyrus जो है वो आने वाले समय में पूरे के पूरे मीडियन एम्पायर का अपने आप को किंग घोषित कर देता है। जो ही किंग घोषित करता है उसके बाद जो लीडिया है और जो नियो बेबीलोनियन एम्पायर है इनको भी पता चल जाता है, और ये दोनों एम्पायर चाहते हैं कि कैसे भी करके मीडिया, मीडियन जो एम्पायर है इसकी सीमाओं की तरफ अपने एम्पायर को एक्सटेंड करें। क्यों करें? क्योंकि यहाँ पे एक नया राजा बना है Cyrus. Cyrus अपनी आर्मी को कंसोलिडेट करेगा, अपने इंटरनल मैटर्स को सुलझाएगा, यहाँ पे जो रिवोल्ट हो रहे हैं उनको दबाएगा, इसका फ़ायदा हम उठा लेते हैं और जो इसकी जो बाउंड्री है, इंटरनेशनल बाउंड्रीज हैं, उनको हम पुश कर दे कर सकते हैं और इस अंपायर को हम हरा सकते हैं। ऐसी सोच रखी सबसे पहले लीडिया ने। लीडिया का राजा उस समय हुआ करता था क्रोसियस। क्रोसियस जो राजा था लीडिया का, इसने इसके खिलाफ वॉर छेड़ दिया मीडियन अंपायर के खिलाफ, या फिर जो न्यूली फॉर्म्ड आर्केमनीड अंपायर जो था, जिसको हम Persian empire कह सकते हैं, इसके खिलाफ इसने वॉर छेड़ दी। तो 546 बीसी में ये वॉर तो हुई, लेकिन यहाँ पे लीडिया की ही हार हुई, क्योंकि मीडियन अंपायर की जो आर्मी थी वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग थी और Cyrus जो the Great जो राजा थे वो भी अच्छे खासे यहाँ पे मिलिट्री लीडर थे। तो उन्होंने यहाँ पे सबसे पहले लीडिया को अपने कंट्रोल में लिया। लीडिया भी इनके कंट्रोल में आ चुका है। सबसे पहले मीडिया से, मीडियन से शुरू हुई, अब ये जो साम्राज्य है इसकी हार हो चुकी है। अब नेक्स्ट नंबर है बेबीलोनिया का, और बेबीलोनिया पे ऊपर अटैक करता है पाँच सौ उनचालीस और 540 बीसी के अराउंड पर्शियन और बेबीलोनियंस के रिलेशंस के बीच में टकराव होता है। पहले का क्या इतिहास रहा है बेबीलोनिया का और मीडियन का, ये माना जाता है कि ये एक दूसरे के हॉस्टाइल थे, लेकिन ज़्यादा लिखित इतिहास उसके बारे में पता चलता नहीं है। तो बात यहाँ से शुरू होती है कि 540-39 के बीच में इनके बीच में लड़ाई होती है और इस लड़ाई में फिर जो है बेबीलोन की हार हो जाती है और ये न्यूली फॉर्म्ड आर्केमनीड अंपायर जो है ये जीत जाता है और यहीं से होता है फॉल ऑफ बेबीलोन। इसी को कहते हैं अक्टूबर महीने में, अक्टूबर 539 बीसी के अराउंड एक लड़ाई होती है और उस लड़ाई में जो बेबीलोन का राजा होता है नेबोनिडस, इसकी हार हो जाती है, इसको जेल में डाल दिया जाता है और 12 अक्टूबर पाँच सौ उनचालीस बीसी का दिन जो है उसको माना जाता है फॉल ऑफ बेबीलोन। बेबीलोन यानी आज का जो इराक है उसको अपने कंट्रोल में ले देते हैं पर्शियन किंग Cyrus. तो बेसिकली अब ये अंपायर जो है ये बढ़ता जा रहा है। यहाँ से शुरू हुआ, ये अंपायर आया, फिर लीबिया, लीडिया को अपने कंट्रोल में लिया और बेबीलोन को अपने कंट्रोल में लिया। जब बेबीलोन को अपने कंट्रोल में लिया तो इस रीजन में जो मेजरली जो रिलीजन फॉलो किया जा रहा था वो रिलीजन हुआ करता था जुडाइज्म।
यानी यहूदी धर्म। आज के समय यहूदी धर्म आप जानते हैं सिर्फ और सिर्फ इजराइल में फॉलो किया जाता है इस रीजन में। बाकी जो पूरे पूरे मिडल ईस्ट के जो कंट्रीज़ हैं यहाँ पे जो मेजोरिटी के जो लोग हैं वो रीजन फॉलो करते हैं इस्लाम को। उस समय इस्लाम का यहाँ पे इस रीजन में कोई जगह नहीं थी, इजराइल इस्लाम का राइज ही नहीं हुआ था। इस इस्लाम तो काफ़ी बाद में आया है इस रीजन में, लेकिन यहाँ पे इस्लाम नहीं था। तो जुडाइज्म के जो लोग थे वो बेबीलोनिया के राजाओं से खुश नहीं थे। और जब यहाँ पे Cyrus आता है, Cyrus एक काफ़ी टॉलरेंट राजा माना जाता था, वो किसी के ऊपर धर्म को थोपता नहीं था, सबको आज़ादी थी कि कोई भी धर्म को वो फॉलो कर सकते थे। तो जुडाइज्म के लोगों का जो प्रोसिक्यूशन हो रहा था वो यहाँ पे समाप्त हो गया बेबीलोनिया के राजा के हारने के बाद। तो उसने उनका लोगों ने इसका काफ़ी welcome किया और वो लोग जो हैं वो यहाँ पे जेरूसलम जा सकते थे। तो लोग काफ़ी खुश हुए बेबीलोनिया के किंगडम की हार हार होने के बाद। सब नहीं, लेकिन स्पेशली जो जुडाइज्म को फॉलो करते थे वो लोग यहाँ पे खुश हुए। 530 बीसी के अराउंड एक एक्सपेडिशन के दौरान ही, मेगा मासगेटीज की एक्सपेडिशन के दौरान ही Cyrus की यहाँ पे डेथ हो जाती है बैटलफील्ड में। उसके बाद जो है इनके इसके दो बेटे होते हैं, एक का नाम होता है कैम्बेसिस सेकंड और एक का नाम होता है बार्डिया। कैम्बेसिस सेकंड जो है वो इसका जो मेन थ्रोन है, जहाँ पे ये राजधानी जो थी इसकी इगाबाटाना, वहाँ पे राजा बनता है, लेकिन जो सेंट्रल एशिया वाली जो टेरिटरी है वो बार्डिया को दे दी जाती है। अब इनका जो नेक्स्ट टारगेट होता है वो होता है Egypt. अब कहाँ तक पहुँच गया है ये अंपायर, मैं आपको दिखा रहा हूँ। यहाँ पे मीडियन अंपायर जो है वो इनके कंट्रोल में सबसे पहले आया, मीडियन को अपने कंट्रोल में ले लिया है। उसके बाद लीडिया इनके कंट्रोल में आ गया है, बेबीलोनियन अंपायर आ गया है। अब किंगडम ऑफ Egypt की बारी है। किंगडम ऑफ Egypt जो कि पूरा प्राचीन नाइल रिवर के किनारे बसा हुआ एक पूरा सिविलाइजेशन था, इसका ये ऐसा सिविलाइजेशन है जो नॉन स्टॉप चला है, बहुत ही रिच सिविलाइजेशन है। इसमें 30 से 31 डायनेस्टी ने रूल किया है। 30-31 डायनेस्टीज ने जब रूल किया उसमें इनका जो राजा हुआ करता था उसको फोराह कहते थे। हमने इजिप्शियन सिविलाइजेशन के इतिहास में इसके धर्म की बात करी है, इजिप्शियन religion की बात की थी, उसमें मैंने फोराह का जो टाइटल है उसके बारे में आपको बताया था। तो यहाँ पे फोराह हुआ करता था और ट्वेंटी सिक्स डायनेस्टीज यहाँ पे चल रही थी। अब नेक्स्ट टारगेट इनका यही था कैम्बेसिस सेकंड का कि अब हमें Egypt को जीतना है, Egypt की तरफ हमारा जो है एक्सपेडिशन करना है। तो ग्रेट फोरा ऑफ एम्बेसिस सेकंड जो है इसकी डेथ हो जाती है 526 बीसी में। ये एक बहुत बड़ा राजा हुआ करता था। इसके बाद जो है वो नेक्स्ट राजा जो है वो आता है सेमटिक थर्ड। सेमटिक थर्ड जो है ये इतना स्ट्रॉन्ग फोराह नहीं होता है और इसके टाइम पे ही यहाँ पे Egypt का फॉल होता है। Egypt का फॉल क्या कह सकते हैं, Egypt की हार होती है Persian empire के हाथों, और वो कैसे होती है उसके बारे में हम डिस्कस करते हैं। तो कैम्बेसिस सेकंड जो है ये यहाँ पे आर्कमेडियन एम्पायर जिसको बोल सकते हैं आप, आर्केमनीड एम्पायर, और दूसरी तरफ इजिप्शियन एम्पायर जो है, इन दोनों के बीच में एक मेजर बैटल बैटल होता है जिसको बोलते हैं battle of Pelusium. Battle of Pelusium जो है इसमें जो है कैम्बेसिस की जीत होती है और जो दूसरी तरफ फोरा होते हैं Egypt की जो डायनेस्टीज़ हैं उनका अंत हो जाता है। और ट्वेंटी सेवन्थ डायनेस्टी के रूप में ये जो पर्शियन किंगडम के जो राजा हैं यही यहाँ पे एक तरह से फोरा बन जाते हैं और अपने कंट्रोल में ले लेते हैं पूरे के पूरे इजिप्शियन रीजन को। अब क्या होता है, पूरे के पूरे अंपायर की बात करें, यहाँ पे Egypt को इन्होंने अपने कंट्रोल में लिया, उसकी तस्वीर है, और डारियस राजा बनता है, इसके बाद फोर्थ राजा बनता है। थर्ड राजा जो है उसके टाइम पे ज़्यादा ग्रोथ होती नहीं है, नॉर्मल चलता रहता है, लेकिन फोर्थ राजा जो बनता है आर्केमनीड एम्पायर का वो होता है Darius the Great. Darius the Great जो है वो Persian empire का वो राजा था जो सबसे बड़े साम्राज्य के ऊपर उसने रूल किया। Darius the Great के समय कितना बड़ा था इसका साम्राज्य आप देखिए, मैं आपको ये तस्वीर दिखाता हूँ कहाँ से शुरू हुआ। सबसे पहले ये ग्रीन वाला मैप आपको दिख रहा है, यहाँ से ये किंगडम शुरू हुआ था, फर्स्ट पर्शियन किंगडम। उसके बाद Cyrus ने इस बड़े किंगडम को अपने कंट्रोल में लिया, ये सेंट्रल एशिया तक फैल गया है और इधर आपको कहाँ तक सर्डिया तक दिखता हुआ अंपायर दिख रहा है। अब धीरे धीरे करके आर्केमनीड एम्पायर जो है वो बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है। नियो बेबीलोनिया को अपने कंट्रोल में ले लिया है, जेरूसलम को अपने कंट्रोल में ले लिया है, इधर जो है सेंट्रल एशिया की तरफ ये बढ़ता जा रहा है इनका साम्राज्य। अब इधर देखिए आर्कमेडियन एम्पायर जो Cyrus सेकंड के टाइम पे Egypt को अपने कंट्रोल में ले लिया, लीबिया को अपने कंट्रोल में ले लिया डारियस फर्स्ट ने। अब डारियस फर्स्ट का टाइम आ गया है। इधर देखिए दूसरी तरफ भी बढ़ता जा रहा है इंडस रिवर की तरफ, और आगे चल के यूरोपियन टेरिटरी को अपने कंट्रोल में लेना इन्होंने शुरू कर दिया। उसके बाद और आगे चल के ये जो बेजेंटियम है और जो पुराने मेडी जो आप कह सकते हैं मैसिडोनियन जो स्टेट्स था, सिटी स्टेट था ग्रीक एम्पायर का, उसको अपने कंट्रोल में ले लिया। और फाइनली जाके जो जक्सीस के टाइम पे है जो वॉर होता है फोर एट्टी बीसी के अराउंड, 479 बीसी के अराउंड, जब ग्रीक स्टेट्स के खिलाफ लड़ाई लड़ता है Persian empire, वहां तक का मैप जो है आपको यहाँ पे दिख रहा है। तो ये इतना बड़ा साम्राज्य ग्रीक Darius the Great के अंडर रूल किया इसने। उसमें ब्लैक सी, मैसिडोनिया, पूरा का पूरा सेंट्रल एशिया आपको दिख रहा है, यहाँ पे रेड सी, मेडिटेरियन सी, यहाँ पे पर्शियन गल्फ और यहाँ पे इंडस रिवर तक का इनका साम्राज्य फैल गया था। फाइनली बात करेंगे हम ग्रेको पर्शियन वॉर्स की, जिसके ऊपर हमने सेपरेटली वीडियो बना रखा है। इस वीडियो को आप जाके देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा और यहाँ पे मैं आपको, आप आई बटन पे क्लिक करके भी इसको देख सकते हैं। तो यूनान और फारस के बीच में जो युद्ध लड़े गई, ये जो सीन है आपको 300 मूवी का, आपने मूवी अगर देखी हो, जिसमें जो स्पार्टन सोल्जर्स हैं, 300 सोल्जर्स को लेके स्पार्टन किंग लियोनाइडस जो है वो पूरी की पूरी पर्शियन आर्मी से भिड़ जाता है। हालांकि लियोनाइडस की आर्मी तो हार जाती है क्योंकि 300 ही लोग होते हैं, लेकिन बाद में जो पूरी की पूरी ग्रीक आर्मी है पीछे से जब अटैक करती है पर्शियन आर्मी के ऊपर, तो यहाँ पे ग्रीक लोगों की जीत होती है, यूनानी साम्राज्य जीत जाता है और उसके बाद ही Persian Empire की धीरे धीरे फॉल होना शुरू हो जाता है, डिक्लाइन होना शुरू कर हो जाता है। कहाँ पे हुआ ये पर्शियन वॉर और जिसको ग्रेको पर्शियन वॉर कहते हैं? इधर आपको पूरा का पूरा Persian Empire दिख रहा है, अभी दिखाया था मैंने कितना बड़ा Persian Empire था। इसकी रीच जब है इन ग्रीक स्टेट्स तक पहुंच गई थी, तो उसके बाद जो है इनके बीच में कॉन्फ्लिक्ट होने शुरू हो गए। डारियस द फर्स्ट के टाइम पे ये वाला जो एरिया है ये इनके कंट्रोल में आ गया, बेजेंटाइन इनके कंट्रोल में हो गया, ये आयनियन रिवोल्ट होता है, उसके बाद ये क्या होता है इसके बारे में बात करते हैं। इसी मैप में आपको जो रेड कलर के मार्क्स दिख रहे हैं, ये जो स्टेट्स दिख रहे हैं जिसमें ये आयनियन रिवोल्ट हुआ है, ये आयनियन रिवोल्ट की वजह से और पर्शिया की एक्सपेंडिशन पॉलिसी की वजह से इनके बीच में एक मेजर कॉन्फ्लिक्ट हुआ। उस मेजर कॉन्फ्लिक्ट में क्या कुछ हुआ उसकी बात हम करते हैं। तो जो ग्रेको पर्शियन वॉर है ये सीरीज ऑफ वॉर हैं जो दो वॉर लड़े गए थे पर्शिया और ग्रीक स्टेट्स के बीच में। इनकी इतिहास अगर बात करें तो 492 बीसी से लेके 449 बीसी तक लगभग 50-45 सालों तक ये युद्ध चले हैं, जिसमें पहला इन्वेजन है वो 490 बीसी के अराउंड हुआ और दूसरा जो इन्वेजन है वो 480 से 479 के बीच में हुआ। लेकिन 449 में फाइनली जाके इनके बीच में पीस जाके पीस ट्रीटी साइन हुई है। उससे पहले इनके बीच में कोई पीस नहीं थी, ये एक दूसरे के प्रति होस्टाइल ही रहे हैं कंटिन्यूअसली। क्या कुछ हुआ जब डारियस द फर्स्ट जो है वो पर्शिया के राजा बनते हैं 522 बीसी में, उस समय जो आयनियन सिटी स्टेट्स हैं एनाटोलिया रीजन के, ये एनाटोलिया रीजन जो है ये एनाटोलिया रीजन था, ये वाला रीजन जो है एनाटोलिया रीजन था। इस एनाटोलिया रीजन के जो आयनियन स्टेट्स हैं ये रिवोल्ट कर देते हैं अपने पर्शियन किंगडम के खिलाफ, पर्शियन किंगडम के खिलाफ रिवोल्ट कर देते हैं। और इसमें जो छोटे छोटे रूलर बैठे होते हैं जो पर्शिया की सपोर्ट से ही बैठे होते हैं, उनको यहाँ से हटाने की कोशिश की जाती है वहाँ की जनता के द्वारा, और उसका सपोर्ट करते हैं ये जो ग्रीस के जो स्टेट्स हैं जैसे एथेंस है या फिर दूसरे जो सिटी स्टेट्स हैं, वो चाहते हैं कि कैसे भी करके Persian Empire जो है वो वीक हो। कोई भी नहीं चाहता कि उनके पड़ोस में एक बहुत ही पावरफुल साम्राज्य जो है वो अपनी नींव रखता जाए रखता जाए और इनको खतरा बनता जाए। तो एथेंस ने हमेशा क्या किया, सोचा कि इन आयनियन रिवोल्ट को सपोर्ट किया जाए और आयनियन ये जो Persian Empire है इसको वीक किया जाए। यहाँ पे आप और छोटे छोटे स्टेट्स को भी देख लीजिए, ये स्पार्टा है बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे आर्केडिया है, यहाँ पे एथेंस है और छोटे छोटे समोस वगैरह, छोटे छोटे आयरलैंड हैं जो कि ग्रीक सिटी स्टेट्स का हिस्सा हुआ करते थे। अब क्या होता है कि पर्शियन राजा जो डारियस सेकंड है, फर्स्ट है, इसको ये चीज़ बिल्कुल पसंद नहीं आती है कि जो ग्रीक सिटी स्टेट्स हैं वो इसके आइनियन रिवोल्ट में लोगों का सपोर्ट कर रहे हैं, रिबेलियंस का सपोर्ट कर रहे हैं। डारियस फर्स्ट जो है अपने कॉन्वॉय को भेजता है, अपने राजदूतों को भेजता है सिटी स्टेट्स में, ग्रीक सिटी स्टेट्स में, और कहता है कि आप Persian Empire की छत्र छाया में आ जाओ और उनकी अधीनता स्वीकार कर लो। और जो ग्रीक स्टेट्स हैं वो ये मानने से मना कर देते हैं। उसकी वजह से 490 बीसी के अराउंड यहाँ पे लड़ाई होती है ग्रीक्स और पर्शियंस के बीच में। पहला युद्ध होता है फारसी और यूनानियों के बीच में, पहला युद्ध होता है 490 बीसी के अराउंड। उसमें बैटल ऑफ मैराथन एक इंपॉर्टेंट बैटल होता है जिसमें पर्शिया की आर्मी की हार होती है और ये ग्रीक सिटी स्टेट्स जो है वो जीत जाते हैं। अब डारियस जो है वो चला जाता है अपने पर्शियन किंगडम में वापस और वो जाके वहां पे तैयारी करता है कि अब मैं दूसरा युद्ध करूंगा और अब की बार अपनी आर्मी को और ज़्यादा ताकतवर करके यूनानियों को हराऊंगा। लेकिन उसी दौरान डारियस फर्स्ट की डेथ हो जाती है और इसका बेटा जो है जक्सीस फर्स्ट ये सत्ता में आता है, ये राजा बनता है 480 बीसी के अराउंड। ये जक्सिस वही है जो कि एक बहुत ही इविल सा राजा दिखाया है 300 मूवी में, एक बड़ा सा राजा दिखाया है, वो था जक्सिस, वो राजा बनता है। और अब जक्सिस का यही मकसद होता है लाइफ का कि जो ग्रीक्स हैं उनको हराना है, ग्रीस को हमें पूरी तरीके से हराना है और अपनी कंट्रोल में लेना है। लेकिन उसका ये सपना पूरा नहीं हो पाता क्योंकि स्पार्टा की जो पैदल आर्मी है, पैदल आर्मी है और एथेंस की जो नेवी है वो बहुत ताकतवर होती है और वो उनका सामना करते हैं। उसी दौरान एक लड़ाई होती है बैटल ऑफ थर्मोफिली। ये वही बैटल है जो 300 मूवी में हुई थी, जो जिसमें लियोनाइडस और उसके 300 अंगरक्षक बहादुर स्पार्टन्स मिलके पूरी की पूरी जक्सीस की आर्मी का सामना करते हैं। हालांकि ये इस युद्ध में जीत नहीं पाते, लेकिन इस युद्ध की, इस बैटल की वजह से ही पीछे से जो पूरी की पूरी ग्रीक आर्मी है उसको इतना टाइम मिल जाता है कि वो प्रिपेयर कर सके खुद को वॉर के लिए। और उसके बाद दो और बड़ी लड़ाइयाँ होती हैं, एक है बैटल ऑफ सलामी और एक है battle of Plataea. Battle of Salamis और बैटल ऑफ प्लेटिया में जक्सीस की आर्मी की बुरी तरीके से हार होती है और पर्शियन किंगडम का फॉल यहीं से शुरू हो जाता है। पर्शियन किंगडम को यहाँ पे एशिया माइनर तक पीछे धकेल के जो ग्रीक स्टेट्स हैं वो युद्ध में हराते हैं और एनाटोलिया का जो कोस्ट है यहाँ पे बहुत बड़े हार का सामना करना पड़ता है पर्शियन किंगडम को। लेकिन यहाँ पे भी अगले 30 सालों तक जो है इन किंगडम्स के बीच में लड़ाइयाँ, छोटी-मोटी लड़ाइयाँ चलती रहती हैं। ऐसा नहीं है कि पर्शियन किंगडम जो है वो अचानक से फॉल कर गया और ग्रीक स्टेट्स ने उसके ऊपर कंट्रोल कर लिया, ऐसा भी नहीं था। आने वाले 100 साल तक फिर भी ये किंगडम चलता रहा है और ये फाइनली इनके बीच में जो पीस ऑफ कैलियास जो है 449 में साइन हुई है, इनके बीच में जो शांति समझौता है वो चार सौ उनचास बीसी में समाप्त हुआ है और उसके बाद इन्होंने लड़ाई करनी बंद कर दी। अब उसके बाद क्या होता है, दुनिया भर में क्या चल रहा था ये आप ये देख सकते हैं कि Achaemenid empire जो है ये अपने पीक पे जब था उस समय यहाँ पे मैसिडोनिया था और मैसिडोनिया ने फिर इसको ऊपर कंट्रोल किया। और वो समय समय भी हम देखेंगे जब Alexander the Great जो है वो राजा बन जाते हैं इस पूरे के पूरे रीजन के, और ग्रीक अंपायर को जो यूनानी साम्राज्य है उसको भारत तक उसकी नींव को रखते हैं और विश्व विजेता कहलाते हैं। इतना बड़ा साम्राज्य वो अपने एरिया को कंट्रोल कर लेते हैं। पूरी दुनिया को तो नहीं जीता था, लेकिन जितना रीजन वो जानते थे वहां तक जब जब उन्होंने जो जो लड़ाइयाँ लड़ी बारह साल तक आने वाले समय में, उसमें वो उनको जीत हासिल हुई। ये था इनका पर्शियन का जो एक्सटेंड। अब इनके उसकी बात करते हैं, क्या बोलते हैं, सॉरी, <clears throat> अब इसके फॉल की बात करते हैं। फॉल ऑफ अंपायर कब हुआ? जक्सीस ने जब 480 बीसी में ये लड़ाई हारी थी ग्रीक इन्वेजन के दौरान, दूसरा जो ग्रीक इन्वेजन किया था पर्शिया ने, उसमें जब जक्सीस की हार होती है उसके बाद ही धीरे धीरे करके इस साम्राज्य का पतन होना शुरू हो गया। पतन होना क्यों शुरू हुआ? क्योंकि इतना बड़ा युद्ध हार गए, जिसकी वजह से आपको बहुत ज़्यादा फाइनेंशियल लॉस हुआ, बहुत सारा आपकी लैंड चली गई, आपकी जो प्रेस्टीज है वो चली गई, लोग आपसे डरना बंद करने लग गए कि जिन जो साम्राज्य इनके सामने सीधा ही घुटना टेक देते थे जक्सीस और डारियस के सामने कि इतना बड़ा ग्रीक साम्राज्य है और उसका हम सामना ही नहीं कर पाएंगे। अब उन लोगों में भी कॉन्फिडेंस आ गया और वो धीरे धीरे यहाँ पे रिवोल्ट होने शुरू हो गए, इनका साम्राज्य है उसकी फाइनेंशियल कंडीशन ख़राब हो गई, बहुत सारे ऐसे पहलू हुए जिसकी वजह से इसका डिक्लाइन होना शुरू हुआ। लेकिन फाइनली इसका इन्वेजन हुआ Alexander the Great के टाइम पे। मैसिडोनिया के राजा जब Alexander the Great बनते हैं, पहले वो अपने पूरे के पूरे साम्राज्य को अपने कंट्रोल में लेते हैं, पूरे ग्रीक सिटी स्टेट्स को इन्वेड करके उनको एक ही ध्वज के नीचे लेके आते हैं, मैसिडोनिया के ध्वज के नीचे लाते हैं। और 330 बीसी के अराउंड इस पूरे के पूरे जो रीजन है, जो Persian Empire है, यहाँ पे डारियस थर्ड जो है राजा होता है, उसके समय पे यहाँ पर पूरा का पूरा जो Persian Empire है इसकी हार हो जाती है और अलेक्जेंडर जो है उसने इस पूरे रीजन को जीत लिया। और न केवल सिर्फ पर्शिया को, यहाँ पे जो Egypt है इस रीजन को भी जीत लिया था और हिंदू कुश की पहाड़ियों से होता हुआ वो भारत तक उसने इन्वेड इन्वेजन किए थे। जब पूरे भारत को इन्वेड नहीं कर पाया, लेकिन यहाँ पे जो राजा था पोरुष, भारत का राजा था, झेलम नदी के किनारे वाला रीजन उसके अंडर आया करता था, तो उसके साथ युद्ध हुआ था बैटल ऑफ हाइडस्पीस, जो झेलम नदी के किनारे का जो युद्ध हुआ था, उसमें आपको मैंने बताया भी था इस वीडियो में, पीछे वाला जो मैंने आपको थंबनेल दिखाई है, ये वीडियो भी आप देख सकते हैं कि किस तरीके से Alexander the Great ने दुनिया को जीता, कितना बड़ा साम्राज्य अपने कंट्रोल में लिया। इस मैसिडोनिया से निकल के उसने इस पूरे Persian Empire को भी हराया और दुनिया भर के बहुत बड़े साम्राज्यों को इसने अपने छत्र छाया में लिया। उसके बाद 323 बीसी में इतना बड़ा साम्राज्य था, उसके बाद Alexander the Great की डेथ हो जाती है यहीं पे आके बेबीलोन में। फिर भी जो Persian Empire है ये फिर से खड़ा नहीं हो पाता है, धीरे धीरे करके कुछ छोटे छोटे रीजन में इनकी लीडरशिप चलती है, लेकिन उसके बाद इधर से एक और साम्राज्य है, वो बड़ा साम्राज्य बन जाता है और उसका नाम था, आप जानते हैं, रोमन एम्पायर। तो रोमन एम्पायर का टाइम आ जाता है, रोमन एम्पायर बहुत बड़ा बन जाता है। तो धीरे धीरे करके Persian Empire चला तो है, रोमन एम्पायर जो है वो इस रीजन में चला था। आगे चल के Persian Empire धीरे धीरे डिक्लाइन कब और कर, कब करता है दोबारा, जब यहाँ पे इस्लामिक इन्वेजन होते हैं और इस्लामिक रीजन के जो लोग हैं वो अपने कंट्रोल में इस पूरे के पूरे एरिया को ले लेते हैं। तो ये चीज़ें होती हैं। अब बात कर देते हैं कि rise and fall तक की बात तो हमने कर ली, अब इसके कल्चर की बात करते हैं और इसके religion की बात करते हैं। कल्चर की बात करें तो जैसा मैंने बताया कि तीन बड़ी सभ्यताओं के एरिया के ऊपर पूरा का पूरा कंट्रोल था इस Persian Empire का, तो इनके पास सब रिसोर्सेज का एक्सेस था कि वो तीन साम्राज्य जो जो चीज़ें जानते थे, चाहे वो मेटल वर्क हो, चाहे रॉक क्रेविंग हो, वेविंग हो, आर्किटेक्चर हो, उन तीनों साम्राज्य की पूरी की पूरी जो एक तरीके से इनके पास बैकग्राउंड में इनके पास पूरी की पूरी चीज़ें थी, पूरा का पूरा इनके पास एक्सेस था उन तीनों सिविलाइजेशंस का, इसलिए इनके पास अच्छा खासा इनका सिविलाइजेशन जो है, इनका कल्चर और इनका जो आर्ट वर्क है वो काफ़ी डायनेमिक रहा है। उसमें इनके काफ़ी आर्टिस्टिक वर्क मिले हैं, काफ़ी क्रेव्ड रॉक रिलीफ मिले हैं, काफ़ी इस तरीके की यहाँ पे मूर्तियाँ मिली हैं जिसमें बहुत सारे राजाओं की आपको जो आर्केमेनिडियन किंग्स हुए हैं उनके टॉम्स मिले हैं, उनकी सेमेंट्री मिली है। नश ए रुस्तम जो है ये एक बहुत ही पुरानी सेमेंट्री है जहाँ पे जो राजा हैं उनकी मूर्तियाँ आपको दिखेंगी, कैसे रॉक को कट करके वो बनाते थे। तो काफ़ी रिच इनका कल्चर हुआ करता था। और यहाँ पे कुछ जब सोने की मूर्तियाँ भी मिली हैं, सोने की छोटी छोटी मोहरें और बहुत सारी ऐसी चीज़ें मिली हैं। तो ये लोग जो हैं पहले से मेटल वर्क भी जानते थे, वेविंग जैसी चीज़ें भी जानते थे और इनका आर्किटेक्चर भी काफ़ी रिच था, क्योंकि इनके पास काफ़ी एक्सेस था, बहुत बड़े रीजन का एक्सेस था जिसमें ये जाके चीज़ों को देख सकते थे। पर्शियन religion की बात करें तो इसके ऊपर मैंने सेपरेटली वीडियो बना रखा है, ये वीडियो है, आप जाके इसको देख भी सकते हैं, इसका भी आपको मैं लिंक प्रोवाइड कर दूंगा। फारसी धर्म का क्या इतिहास रहा है, इसकी क्या पूरी की पूरी फिलोसॉफी है, राइज, हिस्ट्री, बिलीफ, सभी चीज़ों के ऊपर हमने बात की है। तो जोरस्टनिज्म इसको बोलते हैं, जोरस्टनिज्म जिस तरह से है तो जोरस्टर नाम के एक प्रोफेट हुए हैं जिनका जन्म 1500 बीसी से 500 बीसी के अराउंड कहीं बीच में हुआ है। काफ़ी उनके धर्म, उनके जन्म को लेके काफ़ी सारे अलग अलग राय हैं अलग अलग हिस्टोरियंस में। तो अब ज़्यादातर लोगों को लगता होगा कि इस रीजन में तो आज के समय जिस रीजन की मैं बात कर रहा हूँ Persian Empire की, यहाँ पे तो मेजरली इस्लाम फॉलो किया जाता है, लेकिन इस्लाम जो है वो तो फिफ्थ सेंचुरी एडी के बाद का religion है इस रीजन में जो फैला है। उससे पहले यहाँ पे फारसी धर्म मेजोरिटी में फॉलो किया जाता था। आज के समय ये माइनॉरिटी में है, लेकिन जोरोस्ट्रियनिज्म जिसको हम फारसी धर्म कहते हैं, यही इस पूरे के पूरे इलाके में फॉलो किया जाता था। और आज भी माइनॉरिटी में ईरान और India में ये धर्म फॉलो किया जाता है। बाकी रीजन में तो धीरे धीरे इसका अंत हो गया। इसकी मैंने ये भी बताया था कि कैसे इस धर्म का धीरे धीरे फॉल हुआ है, उसकी भी पूरी पूरी हिस्ट्री मैंने इस पूरे वीडियो में बताई है। तो ये जोरोस्ट्रियनिज्म religion है जो जोरोस्टर जो यहाँ पे वो हुए हैं, इनके प्रॉफिट हुए हैं। उनका जन्म मैंने बताया 500 से 1500 बीसी के बीच में कहीं हुआ है और इन्होंने इनकी काफ़ी सारी फिलोसॉफी है, जिसमें एक आशा फिलोसॉफी है जो ट्रूथ और राइटनेस के बारे में बात कर रही है। अहुरा माजदा जो इनके गॉड हैं, मोनोथीज्म रिलीजन है ये, जिसमें एक ही भगवान की पूजा की जाती है। तो बहुत सारी इसकी फिलोसॉफी हैं, फिलोसॉफिकल आइडियाज़ हैं जो इसको आप इसी वीडियो में देखिएगा, क्योंकि काफ़ी डिटेल चीज़ें हो जाएंगी और वो वहीं पर आपको देखनी चाहिए। Cyrus the Great जो हैं, जो आर्केमिनियन किंग थे, इनको माना जाता है कि बहुत ही टॉलरेंट राजा थे, टॉलरेंट थे। ये जोरोस्ट्रियनिज्म को फॉलो, फॉलो करते थे, जोरोस्ट्रियनिज्म का प्रचार भी करते थे, लेकिन किसी को भी इस चीज़ के लिए मजबूर नहीं किया जाता था कि आपको फारसी धर्म या जोरोस्ट्रियनिज्म को ही फॉलो किया करना पड़ेगा। इनकी मर्जी थी, क्योंकि उस समय जुडाइज्म भी फॉलो किया जाता था इनके अंपायर में काफ़ी हद तक। तो जुडाइज्म के लोग थे वो भी काफ़ी खुश थे Cyrus से, उनकी पॉलिसी से लेके उनकी टॉलरेंस प्रैक्टिसेस की वजह से। तो लोगों को छूट थी कि वो अपनी लैंग्वेज और अपनी रिलीजियस प्रैक्टिसेस को फॉलो कर सकते हैं, उनके ऊपर किसी तरीके का कोई दबाव नहीं था। और इसी की वजह से जो आगे आने वाले जो इनके राजा थे दूसरे, उन्होंने भी किसी के ऊपर कभी दबाव नहीं बनाया, लोगों के ऊपर कभी दबाव नहीं बनाया कि आपको इसी पर्टिकुलर रिलीजन को फॉलो करना पड़ेगा। उसके बाद Achaemenid empire जब धीरे धीरे डिक्लाइन कर गया था, उसके बाद धीरे धीरे उससे भी काफ़ी लेट बाद जाके यहाँ पे इस्लामिक इन्वेजन हुए और इस्लामिक जो रूलर्स हैं उन्होंने पूरे के पूरे एरिया को कैप्चर कर लिया। तो बहुत सारे लोगों ने यहाँ पे जो जो पहले जोरोस्ट्रियनिज्म को फॉलो करते थे उन्होंने इस्लाम को अपना लिया, कुछ लोगों ने अपनी मर्जी से अपना लिया, कुछ लोगों को वहाँ पे जब प्रोसिक्यूट किया जाता था तो ज़बरदस्ती उनको इस्लाम अपनाना पड़ा। तो धीरे धीरे करके ये जो पर्शियन लोग थे इनकी संख्या यहाँ पे माइनॉरिटी में हो गई। हिब्रू स्क्रिप्चर जो है, हिब्रू यानी जो जुडाइज्म की जो ये लैंग्वेज है, हिब्रू लैंग्वेज है, ये काफ़ी प्रे प्रेज करती है Cyrus the Great को, उनकी सोच की वजह से, उनकी टॉलरेंट नेचर की वजह से। तो यहाँ पे बेसिकली ये है काफ़ी डाइवर्सिटी थी। मेजरली जो रिलीजन फॉलो किया जाता था वो जोरोस्ट्रियनिज्म था, लेकिन यहाँ पे जुडाइज्म और बाकी रिलीजन जो थे, जैसे Egypt में उनका खुद का एक रिलीजन था, उनका खुद का एक पूरा का पूरा कल्चर था, तो वो लोग उसी को फॉलो करते थे। तो काफ़ी डाइवर्सिटी थी। और यहाँ पे आपको पता है भारत तक इनका साम्राज्य फैला हुआ था, तो अलग-अलग तरीके के रिलीजियस अफेयर्स भी इनके साम्राज्य में थे। काफ़ी डाइवर्सिटी इनके यहाँ पे देखने को मिलती है। और इस टाइम को, क्योंकि यहाँ पे एकदम पूरी तरीके से टॉलरेंस थी, उसके बाद आगे चल के ये टॉलरेंस इतनी रही नहीं है और बाद इसी टाइम को पैक्स पर्सिका कहा जाता है, यानी पर्शियन पीस का टाइम कहा जाता है। उसके बाद यहाँ पे सिचुएशन जो है वो थोड़ी बदल गई और आने वाले समय में तो आपको देखते हैं कि मेडाइवल पीरियड में तो यहाँ पे और ज़्यादा स्थिति ख़राब होती है, जब लड़ाइयाँ शुरू हो जाती हैं इस्लामिक और ये जो दूसरा क्या बोलते हैं क्रिश्चियन religion के धर्मों के बीच में लड़ाइयाँ होती हैं, जिसके बारे में भी हमने बात कर रखी है, जो क्रूसेड्स का टाइम आ जाता है। तो ये जो टाइम था पर्टिकुलरली जब Persian Empire का टाइम था, इसको पर्शियन पीस का टाइम कहते हैं। उसके बाद स्थिति धीरे धीरे करके ख़राब हुई है। तो एक अच्छा खासा साम्राज्य था, अच्छा रिच इनका कल्चर था, लंबा इतिहास रहा है और इनकी बाउंड्रीज भी दुनिया के बड़े बड़े साम्राज्यों के बराबर रही हैं। लगभग 5.5 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर में इनका एरिया रहा है। तो होपफुली आपको सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी फारसी साम्राज्य के बारे में। तो अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, आने वाले वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। So thank you so much for watching this video. Have a good day, see you next video.